Hello friends, English study platform में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे इस वीडियो में क्लास नाइन्थ की बुक beehive का eight chapter reach for the top. जैसा कि आपको विदित है कि ये चैप्टर दो पार्ट में डिवाइड है, पहला था संतोष यादव और दूसरा Maria Sharapova. लास्ट वीडियो में आप संतोष यादव के जीवन के बारे में पढ़ चुके हैं और इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे Maria Sharapova के जीवन के बारे में एक संक्षिप्त जीवनी। जैसा कि Maria Sharapova एक रूसी लड़की थी जिन्होंने टेनिस की दुनिया में नंबर एक स्थान हासिल किया। यद्यपि वह एक विनम्र पृष्ठभूमि से आई थी और एक अस्थायी अकेलेपन से गुजरी। उनकी मानसिक दृढ़ता, प्रकृति का मुकाबला, कड़ी मेहनत और बलिदान अनुकरणीय है। यह पाठ इस शीर्ष पद तक उनकी यात्रा की एक छोटी सी झलक प्रदान करता है। एक रूसी लड़की Maria Sharapova महिला टेनिस के शिखर पर तब पहुँची जब वह मुश्किल से 18 वर्ष की थी। Maria Sharapova की दुनिया की शीर्ष वरीयता प्राप्त महिला टेनिस खिलाड़ी बनने की सफलता की कहानी हमें प्रेरित करती है। उसने अपने सपने को हासिल करने के लिए सभी बाधाओं को पार किया और अपमान भी सहा। Maria की सफलता की भूख और उसकी प्रतिस्पर्धी भावना ने उसे आगे बढ़ाया। Maria Sharapova के बारे में यह लेख हमें अपने सपनों को पूरा करने के लिए दृढ़ संकल्प और बलिदान करने के लिए प्रेरित करता है। 22 अगस्त 2005 को Maria विश्व महिला टेनिस खिलाड़ी रैंकिंग में शीर्ष वरीयता प्राप्त खिलाड़ी बन गई। उसने अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए महान बलिदान दिए। Maria Sharapova का जन्म उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था। नौ साल की उम्र में उसने टेनिस में प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए रूस के साइबेरिया से अपना घर छोड़ दिया और वो यूएस चली गई। वह अपने पिता के साथ अमेरिका के फ्लोरिडा में रहती थी। Maria को दो साल की अवधि के लिए अपनी माँ से दर्दनाक अलगाव का सामना करना पड़ा था। वह अपने पिता को भी नहीं देख सकती थी क्योंकि उसके पिता काम में इतने ज़्यादा व्यस्त रहते थे, इतनी ज़्यादा मेहनत करते थे कि उसकी सभी ज़रूरतों के लिए वो धन की व्यवस्था कर सके। उसे उसके वरिष्ठों ने, उसके सीनियर्स ने उसको धमकाया और एक विदेशी होने के नाते उसे वह सब कुछ धैर्यपूर्वक सहन करना पड़ा। Maria फिर भी उदास नहीं हुई, बल्कि अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए और अधिक अपमान सहने के लिए भी वो तैयार थी। सफलता का मंत्र वह कड़ी मेहनत करना और सबसे कठिन प्रतिस्पर्धा का सामना करना बतलाती है। हालाँकि उसे अमेरिका में प्रशिक्षित किया गया, लेकिन वह खुद को एक रूसी मानती है और ओलंपिक में भी रूस का प्रतिनिधित्व करने के लिए वो इच्छुक रहती है। अब देखते हैं There is something disarming about Maria Sharapova, something at odds with her ready smile and glamorous attire. Disarming इसका मीन्स होता है फ्रेंडली या इनोसेंट। एट ओड्स, ओड्स मतलब होता है थोड़ा सा भिन्न या अद्भुत। अटायर इसका मीन्स होता है सुंदर से कपड़े। ग्लैमरस, ग्लैमरस मीन्स होता है आकर्षक। There is something disarming about Maria Sharapova. Maria Sharapova के बारे में कुछ ऐसी बात है जो something at odds with her ready smile and glamorous attire, जो उसकी तुरंत मुस्कान व उसके चमकदार कपड़ों से वो भिन्न है। And that something in her lifted her on Monday 22 August 2005 to the world number 1 position in women's tennis. और यही जो चीज़ है वो उसको उसी बात ने सोमवार के दिन 22 अगस्त 2005 को उसे संसार भर में पूरे विश्व में महिलाओं के टेनिस के प्रथम स्थान पर उसको ला दिया। All this happened in almost no time, और इन सारी चीज़ों को घटने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा। Poised beyond her years, the Siberian born teenager took just 4 years as a professional to reach the pinnacle. Teenager मतलब होता है किशोर अवस्था, या 13 से 19 साल की जो अवस्था होती है उसे किशोर अवस्था बोलते हैं। पिनेकल इसका मीन्स होता है चोटी, top. Poised beyond her years, कम आयु में ही मनोहर और शानदार व्यवहार तरीके से the Siberian born teenager took, Siberia में जन्मी ये किशोरी took just 4 years as a professional to reach the pinnacle, चोटी पर, टॉप पर पहुँचने के लिए इस साइबेरियन पेशेवर टेनिस खिलाड़ी ने मात्र 4 साल ही लिए। However, the rapid ascent in a fiercely competitive world began 9 years before with a level of sacrifice few children would be prepared to endure. Rapid means होता है तेज, एसेंट मीन्स होता है चढ़ाई, फायर्सली मीन्स होता है अत्यधिक तेज तरीके से, या कॉम्पिटिटिव प्रतिस्पर्धात्मक या मुकाबला, सेक्रीफाइस मीन्स होता है बलिदान, प्रिपेयर्ड मीन्स होता है तैयार रहना, और इंड्योर मीन्स होता है सहन करना। हाउएवर, फिर भी, the rapid ascent in a fiercely competitive world, इस घमासान प्रतियोगिता वाले संसार में या तीव्र गति से, इतनी तेजी से, began 9 years before with a level of sacrifice few children would be prepared to endure. इतनी तीव्र गति से इसने चढ़ाई की या मुकाबला किया कि 9 वर्ष पूर्व ही कुर्बानी के उस स्तर पर पहुँच गई या उस स्तर पर उसने आरंभ किया जिसे सहन करने के लिए शायद ही कोई बच्चे तैयार होंगे। Little Maria had not yet celebrated her 10th birthday when she was packed up to train in the United States. Little Maria, छोटी Maria ने had not yet celebrated her 10th birthday, उसने अभी अपना 10वां जन्मदिन भी नहीं मनाया कि when she was packed up to train in the United States, कि उसको अमेरिका में प्रशिक्षण के लिए, टेनिस के प्रशिक्षण के लिए उसको भेज दिया गया। That trip to Florida with her father Yuri launched her on the path to success and stardom. Stardom means होता है महत्वपूर्ण स्थान या महत्वपूर्ण खिलाड़ी का स्थान। यहाँ पर यूरी इनके पिता का नाम, फ्लोरिडा अमेरिका का एक प्लेस है। That trip उनकी जो जर्नी थी टू फ्लोरिडा, फ्लोरिडा की जो उनकी यात्रा जो थी किसके साथ, विद हर फादर, उनके पिता यूरी के साथ जो फ्लोरिडा की उनकी यात्रा थी, उस यात्रा ने उसको सफलता और महत्वपूर्ण खिलाड़ी बनने का या स्थान प्राप्त करने के लिए एक मार्ग पर उसे आगे बढ़ने के लिए छोड़ दिया। But it also required a heart wrenching 2 year separation from the mother Elena. Heart wrenching मतलब कि बहुत ही दर्दनाक या दुखदायक, सेपरेशन मीन्स होता है अलगाव, बिछड़ना। But it also required a heart wrenching 2 year separation from the mother Elena, लेकिन इसके साथ ही उसे अपनी माँ एलेना से जो 2 वर्ष की दुखदायक जुदाई भी सहनी पड़ी। The latter was compelled to stay back in Siberia because of visa restriction. Compelled means होता है विवश होना।
वीज़ा एक अन्य देश से दूसरे देश में अस्थायी रूप से कुछ दिनों के लिए रहने की जो परमिट मिलती है उसे हम वीज़ा कहते हैं। रिस्ट्रिक्शंस मीन्स होता है प्रतिबंध। The letter लेकिन बाद में was compelled to stay back in Siberia, Siberia में रहने के लिए विवश होना पड़ा because of visa restriction, visa के प्रतिबंधों के कारण उसकी माता को साइबेरिया में ही रहने के लिए विवश होना पड़ा। The nine year old girl had already learn an important lesson of life that tennis excellence would only come at a price. The nine year old girl had already learn, ये नौ वर्ष की लड़की पहले ही जीवन का वो महत्वपूर्ण पाठ सीख चुकी थी। That tennis excellence would only come at a price, कि टेनिस की विशिष्टता प्राप्त करने के लिए हमें त्याग करना पड़ेगा। I used to be so lonely, Maria Sharapova recalls. Maria Sharapova याद करती हैं पुराने टाइम को और वो कहती हैं कि I used to be so lonely, मैं अकेलेपन की आदी हो गई थी। I missed my mother terribly, मैं अपनी माँ को बहुत ही ज़्यादा मिस करती थी, याद करती थी। My father was working as much as he could to keep my tennis training going. मेरे पिताजी इतना कठिन मेहनत करते थे जिससे कि वो अधिक धन इकट्ठा कर सकें और हमारी ट्रेनिंग को, हमारे प्रशिक्षण को वो आगे बढ़ा सकें। So he could not see me either, इसलिए वो मुझसे मिलने नहीं आ सकते थे, अर्थात मैं उनको देख नहीं सकती थी। Because I was so young, उस टाइम जो मेरी एज थी नौ साल की थी और मैं बहुत छोटी थी। I used to go to bed at eight P M, और मैं आठ बजे ही सो जाती थी। The other tennis pupils would come in at eleven P M, और अन्य जो साथी थे हमारे टेनिस के जो अन्य शिक्षार्थी थे वो ग्यारह बजे कमरे में वो आते थे। And wake me up and order me to tidy up the room and clean it. Tidy up means होता है व्यवस्थित करना, क्लीन मतलब साफ करना। और वो मुझे छोटे होने के नाते मीन्स कि जूनियर होने के नाते वो लोग मुझसे सीनियर थे और इतने बड़े थे कि इसलिए मुझे वो आर्डर क्या करते, सुबह जगा देते थे जल्दी और मुझे आदेश देते थे कि कमरे को साफ करना, उसको व्यवस्थित करना है। Instead of letting that depress me, I become more quietly determined and mentally tough. Depress means होता है सैड होना, दुखी, दुख प्रकट करना, खिन्न होना। क्वाइटली चुपचाप, डिटरमाइंड दृढ़ विश्वास के साथ, मेंटली मानसिक रूप से। Instead of letting that depress me, उसे मैं जो कार्य मुझे करना पड़ता था उसे दुखी होने के बजाय I became more quietly determined, मैं अधिक शांत और दृढ़ हो गई। एंड मेंटली टफ, और मानसिक रूप से भी मैं पूरी तरीके से टफ हो गई, मीन्स कि संयमित हो गई। I learn how to take care of myself, मैंने अपनी देखभाल करना स्वयं सीख लिया। I never thought of quitting because I knew what I wanted, और मैंने नेवर थॉट, कभी भी नहीं सोचा ऑफ क्वाइटिंग, छोड़ने का, मीन्स की ट्रेनिंग जो कर रही थी उसको छोड़ने का, मीन्स कि इतने ज़्यादा मेरे पर बोझ पड़ रहा था, इतना ज़्यादा काम पड़ रहा था, जो हमारे सीनियर थे इतना मुझे परेशान करते थे, इन सब चीज़ों की वजह से मैंने कभी भी नहीं सोचा कि मैं ट्रेनिंग को छोड़ दूं। Because I knew what I wanted, क्योंकि मैं जानती थी कि मुझे करना क्या है, कि मेरा एम क्या है, मेरा लक्ष्य क्या है, मुझे कैसे पाना है इसको। When you come from nothing and you have nothing, then it makes you very hungry and determined. When you come from nothing, जब तुम किसी ऐसे स्थान से आते हो जहाँ पर किसी चीज़ का अभाव हो, एंड you have nothing, और वो चीज़ भी तुम्हारे पास ना हो, उसका भी तुम्हारे पास अभाव हो, then it makes you very hungry, तब वो अभाव जो है तुम्हारे अंदर एक भूख पैदा करता है, एंड डिटरमाइंड, और दृढ़ता पैदा करता है। मीन्स कि जब आप अभाव की स्थिति से आते हैं और आप अभाव में भी होते हैं, तब यह आपको अधिक भूख और दृढ़ता देता है, मीन्स कि किसी सपने को साकार करने का। I would have put up with much and humiliation and insult than that to steadfastly pursue my dream. Humiliation means होता है आत्मसम्मान को ठेस पहुंचना या तौहीन होना, इंसल्ट अपमान, स्टीडफास्टली वो थी दृढ़ता के साथ, परस्यू मीन्स होता है पीछा करना, ड्रीम सपने। I would have put up with much more humiliation and insult, और मैंने अपने सपने को दृढ़ता साकार करने के लिए या उनको पूरा करने के लिए इससे भी अधिक तौहीन, इससे भी ज़्यादा अपमान सहने को मैं तैयार थी। That toughness runs through Maria even today, और वही टफनेस, वही दृढ़ता आज भी Maria में विद्यमान है। It was the key to her bagging the women's single crown at Wimbledon in 2004 and to her meteoric rise to the world number one spot the following year.
बैगिंग इसका मीन्स होता है प्राप्त करना या जीतना। क्राउन पुरस्कार। मेटेरिक राइज इसका मीन्स होता है तीव्र उन्नति। स्पॉट मीन्स होता है place. It was the key to her bagging the women singles crown at Wimbledon in 2004। और उसी कठिन परिश्रम या कठोरता, अपमानजनक सब कुछ सहने के फलस्वरूप उसने 2004 में विंबलडन में महिला का एकल खिताब जीता। And to her meteoric rise to the world number one spot the following year. और वो अगले वर्ष वह तेजी से उठते हुए विश्व की नंबर एक खिलाड़ी बन गई। While her journey from the frozen plains of Siberia to the summit of women's tennis has touched the heart of tennis fans, for the youngster herself there appears to be no room for sentiment. Journey means होता है यात्रा, फ्रोजन प्लेन्स हिम से आच्छादित जो मैदान थे, फ्रोजन मीन्स होता है जमा हुआ, बर्फ से ढका हुआ, मीन्स की हिम से ढका हुआ या हिम से आच्छादित प्लेन्स मैदान, साइबेरिया स्थान का नाम है। समिट मीन्स होता है चोटी, टॉप। फैंस मीन्स होता है प्रशंसक। सेंटीमेंट इसका मीन्स होता है भावना या संवेग। While her journey from the frozen plains of Siberia to the summit of women's tennis, और साइबेरिया के हिम से आच्छादित मैदानों से यात्रा करके आई वह महिला टेनिस के शिखर पर पहुंच गई। और has touched the hearts of tennis fans, और इसने टेनिस के जो प्रशंसक थे उनके हृदय को भी उसने स्पर्श किया, टच किया, उनके दिलों को वो भा गई, उनके दिलों को जीत लिया। For the youngster herself there appears to be no room for sentiment, क्योंकि युवा Maria के मन में संवेगों के लिए या भावना के लिए कोई भी स्थान नहीं था, अर्थात कि वह भावुक लड़की नहीं थी। The straight looks and the answers she gives when asked about her ambition make it imply clear that she considers the sacrifice were worth it.
स्ट्रेट मीन्स होता है बिल्कुल सीधा, लुक्स देखना मीन्स की सीधी नज़र या सीधा चेहरा। एम्बिशन मीन्स होता है महत्वाकांक्षा। एम्पली इसका मीन्स होता है प्रचुर मात्रा में या पर्याप्त। सेक्रीफाइस इसका मीन्स होता है बलिदान। The straight looks and the answers she gives when asked about her ambition. जब उसकी एम्बिशन के बारे में, उसकी महत्वाकांक्षा के बारे में जब कोई प्रश्न किया जाता है तो उसका सीधा चेहरा और उसके जो उत्तर जो वो देती है वो पर्याप्त रूप से स्पष्ट कर देते हैं। मेक it amply clear, इसको स्पष्ट रूप से वो पर्याप्त रूप से स्पष्ट कर देते हैं। That she considers the sacrifice were worth it, कि वह अपने त्याग की उपलब्धि का मूल्य मानती है। अर्थात जिस प्रकार से वह सामने देख करके बात करती है और जिस प्रकार से वह उसकी आकांक्षा के बारे में पूछे जाने वाले प्रश्नों के उत्तर देती है, उससे यह पर्याप्त रूप से स्पष्ट हो जाता है कि जो कुर्बानी उसने की है वह करनी आवश्यक थी। I am very very competitive, मैं या मेरे अंदर बहुत ही ज़्यादा प्रतिस्पर्धा है या मैं बहुत प्रतियोगिताशील हूँ। I work hard at what I do, जो कुछ भी मैं करती हूँ मैं उसे बहुत ही परिश्रम से करती हूँ। It's my job, और यही मेरा काम है, यही मेरा कर्तव्य है। This is her mantra for success, और सफलता के लिए यही उसका मूल मंत्र है या उसकी सफलता का मंत्र है। Though Maria Sharapova speaks with a pronounced American accent. Pronounced means होता है उच्चारण, एक्सेंट बोलने का लहजा या तरीका। दो Maria Sharapova, यद्यपि Maria Sharapova का जो उच्चारण का स्पष्ट जो है वो अमेरिकी ढंग का है। She proudly parades her Russian nationality, लेकिन वह अपनी रूसी नागरिकता का गर्वपूर्वक प्रदर्शन करती है। Clearing all doubts she says I am Russian. सारे डाउट्स को क्लियर करते हो हुए वो कहती है कि मैं रशियन हूँ, मैं रूसी हूँ। It's true that the US is a big part of my life. यह सत्य है कि यूएस अमेरिका जो है मेरे जीवन का बहुत बड़ा भाग है। But I have Russian citizenship, लेकिन मेरी जो नागरिकता है वो रूसी है।
My blood is totally Russian, और मेरा रक्त पूर्ण रूप से रूसी है। I will play the Olympics for Russia if they want me. यदि वो चाहेंगे तो मैं रशिया के लिए भी ओलंपिक खेलूंगी। Like any number of teenage sensations, Maria Sharapova lists fashion, singing and dancing as her hobbies. Teenage किशोर या किशोरी, सेंसेशन भावना या उत्तेजना, लिस्ट मीन्स होता है काउंटिंग करना, गिनती करना, हॉबीज मीन्स होता है पसंद। Like any number of teenage sensation, अन्य किशोरों की भांति या किशोरियों की भांति, Maria Sharapova list fashion, Maria Sharapova में कई तरह की भावनाएं पाई जाती हैं, जैसे कि फैशन, सिंगिंग गाना एंड डांसिंग डांस करना एज हर हॉबीज, या उसकी हॉबीज है, ये सब चीज़ें उसकी पसंददायक हैं। She loves reading the novels of Arthur Conan Doyle. Novels means होता है उपन्यास। वह आर्थर कोनन डॉयल के उपन्यास पढ़ने पसंद करती है। Her fondness for sophisticated evening gowns appears at odds with her love of pancakes with chocolate spread and fizzy orange drinks. Fondness means होता है शौकीन, शौकीनपन। सोफिस्टिकेटेड मीन्स होता है जटिल या दिखावटी या अत्याधुनिक, जो प्रेजेंट टाइम को दिखाता है। मॉडर्न। अपीयर्स प्रतीत होना, ऑट्स मतलब होता है भिन्न, फिजी इसका मीन्स होता है बुदबुदाने वाला या फ्रोथी ड्रिंक जिसे बोलते हैं, बुदबुदाने वाला पेय पदार्थ। Her fondness for sophisticated evening gowns appears at odds, उसका जो जटिल या दिखावटी जो शाम कान का जो शाम के टाइम वो गाउन पहनती है और At odds with her love of pancakes with chocolate spread and fizzy orange drinks, और उसकी चॉकलेट से भरा पुआ वह बुदबुदाने वाली संतरे की जो पेय की चाह से मेल नहीं खाती है। मीन्स की वो शाम को उस गाउन को पहनती जो आधुनिकता से भरपूर है, पर उसका यह शौक उसके उस प्रेम से मेल नहीं खाता जब वह पैनकेक के ऊपर चॉकलेट फैला करके खाती है और बुदबुदाने वाले संतरे का रस लेती है, तो उसका जो ये मैचिंग है वो अच्छा नहीं लगता है। मीन्स कि ये चीज़ें जो है पैनकेक पर चॉकलेट लगा के खाना और संतरे का जो रस जो बुदबुदाने वाला है उसको पीना, ये पुराने टाइम को शो करता है, और जो उसके गाउन है जो शाम के टाइम वो पहनती है वो मॉडर्न टाइम को दिखाती है, इसलिए दोनों एक दूसरे से मैच नहीं खाते हैं। Maria Sharapova can not be pigeon holed or categorised. Pigeon holed इसका मीन्स होता है किसी विशेष समूह के दायरे में या किसी श्रेणी में रखना। कैटेगराइज्ड मीन्स होता है वर्गीकरण करना। Maria Sharapova can not be pigeon holed or categorised. Sharapova को किसी एक श्रेणी में रखा नहीं जा सकता है। Her talent, unwavering desire to succeed and readiness to sacrifice have lifted her to the top of the world. Talent योग्यता, अनवेवरिंग डिजायर, अनवेवरिंग डिजायर इसका मीन्स होता है अडिग इच्छा। रेडीनेस मीन्स होता है तत्परता या तैयार होना। सेक्रीफाइस बलिदानी। हर टैलेंट उसकी प्रतिभा जो जीतने की इच्छा है, अनवेवरिंग जो डिजायर है टू सक्सीड जीतने की जो उसकी दृढ़ इच्छा है और जो उसकी कुर्बानी है, रेडीनेस टू सेक्रीफाइस कुर्बानी के लिए जो उसकी तत्परता है, उसी के कारण वो विश्व के शिखर पर वो पहुंच पाई। Few would grudge her to riches she is now reaping. Grudge means होता है ईर्ष्या रखना या जलन रखना, एनवी या मैलिस। रीपिंग इसका मीन्स होता है कमाई करना, अर्निंग। कुछ ही ऐसे लोग होंगे शायद जो उनको, जो धन कमा रही है, शायद वो कुछ ही ऐसे लोग होंगे जो उससे वो ईर्ष्या करे।
This is what she has to say about her monetary gains from tennis. Of course money is a motivation. Monetary gains, monetary means होता है आर्थिक, मीन्स कि धन से संबंधित, गेन्स मतलब होता है लाभ प्राप्त करना, मोटिवेशन प्रेरणा। This is what she say, she has to say about her monetary gains. और वह टेनिस के जो अपने आर्थिक लाभ के बारे में वो कहती है कि of course money is a motivation, वास्तव में स्वाभाविक रूप से धन जो है वो प्रेरणा है। Tennis is a business and a sport, tennis जो है वह व्यापार भी है और एक खेल भी है। But the most important thing is to become number one in the world, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि संसार में प्रथम स्थान को प्राप्त करना। That's the dream that kept me going. That's the dream, या वही सपना है जिसने मुझे क्रियाशील रखा, या मेरा लक्ष्य है जो मुझे इसमें लगाए रखता है। अतः हम ये कह सकते हैं जो सफलता है मनुष्य की सबसे बड़ी प्रेरणा रही है। यह सभी के लिए महत्वपूर्ण है। सफलता का जीवन पर बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। यह हमारे जीवन में खुशी और गर्व लाता है। यह पूर्ति की भावना देता है। इसका मतलब चारों तरफ विकास ही विकास है। हर कोई जीवन में सफल होने की ख्वाहिश रखता है, लेकिन सफलता सिर्फ उन्हें मिलती है जिनके पास उचित रणनीति, योजना, दूरदृष्टि और सहन शक्ति होती है। इन सभी चीज़ों का उचित और समय पर प्रयोग फल देने के लिए बाध्य होना पड़ता है। जीवन में कुछ बुनियादी चीज़ों को विकसित किए बिना कोई भी सफल नहीं हो सकता है। अपने लक्ष्यों और गंतव्यों को जाने बिना यात्रा निर्धारित करना बहुत ही कठिन है। जीवन में सफल होने के लिए उद्देश्य की स्पष्टता बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। I hope reach for the top आप सभी के जीवन में बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन लेकर के आएगा। हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। आप संतोष यादव और Maria Sharapova के जीवन से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हुए होंगे और जीवन में कुछ कर दिखाने के एक मोटिवेशन आपको ज़रूर मिला होगा। आप, हमें उम्मीद है कि आप ऐसे निष्कर्ष पे निकलेंगे कि जीवन में कोई भी बाधा आएगी उसको तोड़ते हुए अपने मंजिल को ज़रूर प्राप्त करेंगे। So with this guys, हम आपसे सिर्फ यही आशा रखते हैं, आपसे सिर्फ आपका एक सपोर्ट चाहते हैं कि वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.